ओम श्री गणेशाय नमः। जय श्री राधे मित्रों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Dhanu Ki Duniya में। मित्रों, आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे Dhanu Rashi वाले जातकों के 20 August 2020 के Daink Rashifal के बारे में। चलिए मित्रों, जानते हैं आज के पंचांग के बारे में। दिनांक रहेगा 20 August 2020, तिथि द्वितीया है जो अगले दिन के भोर के दोपहर के दो बज के चौदह मिनट तक रहेगा। नक्षत्र पूर्वा फाल्गुनी है जो रात्रि के ग्यारह बज के पचास मिनट तक रहने वाला है। पक्ष शुक्ल पक्ष चल रहा है, दिन गुरुवार रहेगा। सूर्योदय आज का पाँच बज के तिरपन मिनट पे होगा, सूर्यास्त छः बज के पचपन मिनट पे। आज का जो चंद्रोदय है सुबह के छः बज के चौवन मिनट पे होगा, वही चंद्रास्त रात्रि के आठ बज के आठ मिनट पे। चंद्र राशि सिंह रहेगी जो अगले दिन के सुबह के पाँच बज के पंद्रह मिनट तक रहेगी। ऋतु वर्षा ऋतु चल रही है। शक संवत उन्नीस सौ बयालीस सार्वरी चल रहा है। कली संवत इक्यावन सौ बाईस है, विक्रम संवत बीस सौ सतहत्तर है। दिन काल तेरह घंटे एक मिनट सत्तावन सेकंड का होने वाला है। मास अमांत भाद्रपद है, मास पूर्णिमांत भी भाद्रपद है। बात करते हैं आज के शुभ मुहूर्त और अशुभ मुहूर्त की। दोस्तों, आज का शुभ मुहूर्त यानी कि अभिजीत मुहूर्त सुबह के ग्यारह बज के अट्ठावन मिनट से दोपहर के बारह बज के पचास मिनट तक रहेगा। वही दुष्ट मुहूर्त यानी कि अशुभ समय सुबह के दस बज के तेरह मिनट से सुबह के ग्यारह बज के पाँच मिनट तक। वही दूसरा संध्या के तीन बज के छब्बीस मिनट से संध्या के चार बज के अट्ठारह मिनट तक। आज का कंटक संध्या के तीन बज के छब्बीस मिनट से चार बज के अट्ठारह मिनट तक रहेगा। यमघंट सुबह के छः बज के पैंतालीस मिनट से सुबह के सात बज के सैंतीस मिनट तक रहेगा। आज का कुलीक सुबह के दस बज के तेरह मिनट से सुबह के ग्यारह बज के पाँच मिनट तक रहने वाला है। आज का जो राहु काल है दोपहर के दो बज के एक मिनट से दोपहर के तीन बज के उनचालीस मिनट तक रहेगा। दिशाशूल आज का मित्रों दक्षिण रहेगा। तो दोस्तों, ये रहा aaj ka panchang. चलिए दोस्तों, वीडियो की शुरुआत करते हैं। वीडियो को अंत तक देखिएगा, आपसे निवेदन है। और इस वीडियो पे चैनल पे अगर पहली बार आए हैं तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए। चलिए दोस्तों, वीडियो की शुरुआत करते हैं और जानते हैं आपके दिन के बारे में। दोस्तों के साथ शाम सुखद रहेगी, लेकिन ज़्यादा खाने और शराब के सेवन से बचें। कुछ घटनाएं हैं जो आपके साथ घटित होंगी, जैसे कि ये शराब का सेवन करेंगे तो आपको नुकसान होगा। समय और धन की कद्र आपको करनी चाहिए, नहीं तो आने वाले वक्त में आपकी परेशानी का सामना करना पड़ सकता है। यह वक्त इस बात को समझने का है कि गुस्सा छोटा सा पागलपन ही है और यह आपको बुरी नुकसान की तरफ धकेल सकता है। आज आपको निराशा हाथ लग सकती है, क्योंकि मुमकिन है कि आप अपने प्रिय के साथ सैर सपाटे पर ना जा पाएं।
आज अनुभवी लोगों से जुड़कर जानने की कोशिश करें कि उनका क्या कहना है। वक्त की नज़ाकत को समझते हुए आज आप सब लोगों से दूर बनकर एकांत में वक्त बिताना पसंद करेंगे। ऐसा करना आपके लिए हितकारी भी होगा। साथ ही सिर्फ एक छत के नीचे रहने का नाम नहीं है, एक दूसरे के साथ कुछ समय भी बिताना पड़ता है। शुभ अंक सात रहेगा, शुभ रंग जो है आपका भूरा और स्लेटी रहेगा। तो दोस्तों ये रहा आज का आपका Rashifal. उम्मीद करता हूँ दोस्तों ये वीडियो आप लोगों को अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी तो लाइक कर दीजिए, चैनल पर अगर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके जाइएगा। तो चलिए मित्रों हम लोग फिर मिलते हैं आपसे एक नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए, आसपास सफाई रखिए, घर वालों का ख्याल रखिए। जय श्री राधे। आपका दिन शुभ बीते यही कामना करते हैं।